तो दिस वीडियो इस पॉंसर बाई स्पाइजी तो देखो यार स्पाइजी गानों कुछ सीन ऐसा है कि भाई यह जो है आप लोग अगर किसी के फोन पर स्पाइज करना चाहते हो बेसिक लिए अगर आप एगर में कोई चोटा बच्छा आप कोई चोटा बाई बहन है क्या कर पर आप लोग अपने इसके जो वैपसाइट पर आपने सब कुछ अथी तरीके सेट कर दिया तो आप लोग जो फूरा पूरा फूरा फॉन मॉनिटर कर पाऊगे और जिसका फॉन मॉनिटर रहा हो सा पता भी नीचे लेगा कि यार किस तरीके से फोन मेरा दुसरे को दिख है और आप सारी डीटेल जान पाऊगे जैसे कॉल्स हो गई मैसेजिस हो गए और लाइक फोटोस हो गई फोन पर क्या है डॉक्यमेंट्स हो गए और बैसिकली में चीज जिसके लिए मैं ज्यादा एक्साइटीड था मैं सपाइस पॉय करने के लिए नहीं मेरे को GPS से सही रह जाता है कि मालों कि दिन आपको फोन गूम हो गया और आपको नहीं पर चल रहा जो बंदा है अगर जब तक रिसेट निकरेगा उस फोन को मिला आपको थोड़ी बहुत तो टाइम होगा आपको पर चल जाए कि हाँ लास्ट लोकेशन में पर थी तो इससे यह चीज बढ़ि बंद्या का फोन आप बेसिकली स्पाय भी कर रहे हो उसे पता नहीं चलेगा किस तरीकसा आपने कर रहा है तो इसका डिस्क्रिप्शिन में डाउनोड लिंग है अब का चेक कर लो प्राइब टोड़ के पीछह लगे रहे हैं और सबके सब चाहते हैं और उन्हें पढ़िया था एक स्मार्टफून में जो कि सैमसुंग का हो यह कहीं ना कहीं मैं भी आप संसंग का यहां याँ ओकाफ कि बड़ा जाद पाइन हूँ बताने जारा हो जो कि आप लोगे लिए बेस्ट होंगे और कौन से बेस्ट नहीं होंगे यहां पर काफी सारे स्मार्टफोन जाये संसंक ने लाँच करें अभी रीसेनली और अपना पूर्टफोलियो है स्मार्टफोन का वो चेंज हो चुका है चाहे फिर आप ले लो A-Series को या फिर लेलो आप M-Series को सारी सीरीज काफी अच्छी निकाल दी से आम सकने बढ़ यहाँ पर मैं बात कुरूँ सबसे पहली सीरीज की जो की मुझे लगता है आप लोग काफी जल्दी से समझ आएगी वो है M-Series अगर आप देखो तो M-Series ते सबसे पहला स्मार्टफोन आता है लाइन अप के सस्ता सबसे सस्ता बेसिकली वो है Galaxy M10 यार मैं परसनली बताओ तो यह फोन 10 जाओर पे के अंदर मेरे को नहीं लगता कि इतना बढ़िया फोन है अगर आप लेना चाते हो तो यह फोन मतलो आप लोग Xiaomi ले सकते हो या फिर आप लोग M10 को छोड़के इसका बड़ा भाई जो किया Galaxy M20 वो ले सकते हो तो मला हमारा दूसरी लिसके ने जो फोन है वो है M20 और यारे जो M20 है वो मेरो काफी जदा बढ़िया स्मार्टफोन लगा था क्योंकि उसकी ओवराल लुक्स उसके अंदर ओवराल मलब जो भी फोन हमें मिल रहा है पूरा पैकेज वो काफी जदा बढ़िया है अगर आप देखो तो इसके तरण आप लोगो एकसिनोस का 7904 पॉर पॉसेजर देखने हो मिलता है M20 में और साइसे देदर आप लोगो डिस्पले ज़ए काफी दा बढ़िया मिलती है मलब जो डिस्पले क्वालिटी है यार वो काफी बढ़िया है साइसे देखो डिस्पले वो वी शेप नौच के अंदर आती है तो आप लोगो जो अब इमर्सिफ नहीं से वो काफी अच्छी मिलती है अगर आप लोग कुछ भी ब्राउस कर रहे हो कोई वीडियो देख रहे हो तो मज़ा आता है और साइसे दियाँ पर आप लोगो इस फोन के दर ट्रिपल स्लोट देखने हो मिलता है तो बेसिकली जिस बंदे को प्रिशानी रहती है कि यार हमें दो अपने सिम लगाने और एक SD कार लगाने तो आप लोगो ये इस फोन के दर वो कर सकते हो और दोने सिम स्लोट जो आपके डूल वोल्टी सपोर्ट करते हैं तो बढ़िया बात है एक और चीज़ जो इस फोन के दर आपको मिलती है यार फील बेसिकली जो फोन है वो दिखने में तो प्रिमियम लगता है बड़ जादा चीप सा लगता है अगर बात करूं इसके दर आप लोग क्या बड़ी और मिलते हैं और कैमरा की जो अप्टिमाइजेशन है बिल्कुल अल्टीमेट होती है बिल्कुल बढ़िया होती है उनी कैमरा की जो लाइक मैं कह सकता हूं डिटेलिंग आती है जब वो फोन प्रोसेस कर लेता हो काफी ज देखने हो मिलती है और मैं कहूंगा क्यामरा काफी अच्छा है उसके रेंच के हिसाब से तो अगरा आप लोग लिए चामरा फोन जिसके सब कुछ सही चले तो आप लोग यह सकते हो इसके दर आपको एक्सपरियेंस युआ भी देखने हो मिल जाते है यह भी चीज आप लो इसके इंदर नेक्स फोन वह है M30 तो भाई M20 का बड़ा भाई M30 वह भी रिसेंटी थोड़े उसके बाद लाउंच हो गया था और भाई क्या फोन निकाला है यार सामसंग में वह भी वह मैं कह सकता हूं तो वह ट्रू सक्सेसर है अगर आप लोग देखो उस फोन के दर और आप लोग भी यह मानों के जब आप लोगों से यूज करोगे तो एक बार M30 की डिस्प्ले आप लोग फोन यूज करके देखो क्रोमा में जाओ कहीं जहां पर चला के फोन मजा आ जाएगा तो M30 की डिस्प्ले में काफी जब पसन है लेकिन बात कर इसके अदर भी आप 5000 मिलियंपेर की बैटरी देखों मिलती है एकसिनो 7904 ही प्रोसेसर देखों मिलता है तो यह प्रफॉर्मस बोलूंगा ठीक ठाक है लेकिन काफी बढ़िया प्रफॉर्मस मुझे लगती नहीं प्रोसेसर से जो निकलके आती है अगर बात कर दिजाए यहां पर कैमरा की तो लोगो हाँ जो ट्रिपल कैमरा देखों मिलती है यह जो घोता है और मैं कहूंगा कई सिनरीयो उसके अंदर रफॉर्मस चाहते हो तो इसके तर काफी दले चीज़े मिल जाती हैं आप लोगो लेकिन जो उसका डिजाइन वो थोड़ा एम-20 से चेंजड है तो अगरा अप ल उसके तरह आपको gradient back देखने मिलती है मालना dual tone वाली अब यार अगर बात करें प्राइस के साब से अगर हम आगे बढ़ें तो यार next आता है smartphone Galaxy A30 अब यार ये जो phone है यार मैं recommend नहीं करता आप लोगो लेकिन हाँ ये जो phone है इसके दरा मेरे को जो सबसे चीचीच लगी वो ये इसका design पीछे से यार ये phone काफी चाद दिखने में अच्छा है और overall सही है बट internal जो specification है इसके internally hardware वाइस वो यार तिनी बढ़िया नहीं है तो यार मैं इसलिए recommend नहीं करता बट अगर design काफी बढ़िया है next जो phone हमारी इस list के अदर आता है यार वो मेरा personal favorite है जो कि मैंने अभी तक मैंने 2-3 लोगों को दिला दिया है recommend कर चुका हूँ मैं और भाई वो है Galaxy का A50 20,000 रुपे गए यार ये phone है और इसके अदर आपको tech मिल रहा है ना Samsung की तरफ से वो काफी जादा है मतलब कि अगर आप लोग देखो इस phone के अंदर आप लोगो हर एक चीज बढ़िया मिलती है इसकी display, इसकी performance, इसके अंदर हर एक चीज आपको best है बात कुर इसके अंदर आप लोगो क्या खास मिलता है तो देखो सबसे पहले चीज इसकी display इसमें आपको मिलती है U-shaped notch वाली display जो कि आप लोगो Super AMOLED वाली technology के साथ मिलती है और वो भी 6.4 inches की तो display का जो बेसिकली bezels का ratio है वो काफी जादा कम है तो display काफी बढ़िया लगती है इस phone की परसनली बता रहा हूं मैंने यूज कर रहा है फोन वैसे सारी करें मैंने यूज और सब पर वीडियो ही बनाई है तो आप लोग चेक कर सकते चैनल के उपर बाकि ये फोन के ना मेरे को और एक चीज़ जो बढ़िया लगी वो डिजाइन के मामने में इसकी बैग वाइट कलर यह तरह मस्त लगता है लेकिन जो ब्लाक कलर यार वो तो मलब और आईसिंग किएक वाली बात हो विए तो हर एक चीज़ इसकी बहुत ही ज़ाद जढ़स है और एक और बात精ि़ आता हम रहा है इसकी फोन कंटमाको अंटर डिस्प्लेट पिएरउस श्टमी अ कर दो फोड़ा यार हां हम प्या नहीं है बठाँ यह है थोड़ा स्लोव है जो मैंने अभी तक सुना इसके बारे में तो वह चीज आप लोग ध्यान रखना बाकी अगराल बोलू इस फोन की प्रफॉर्मेंस काफी जा मेरे को बढ़िया लगी वन यूई के अंदर काफी फीचर्स है तो आप लोग वह भी ध्यान रख इस फोन का मैं कैसका तो आप्टिमाइजेशन ने क्यामरे की जैसे आपको पहले इस बढ़िया है वह काफी जदा बढ़िया है तो इस फोन के लिए हम लोग को काफी अच्छी अप्टिमाइजेशन देखने को मिल जाती है और अगर आप लोगो मन है कि टीक टॉक की वीडि सेंसर देखने को मिलता है जो की काफी ज्यादा बढ़िया क्लिक करता है आप लोग की फोटोस तो मैं बोलूगा हां सही है लेकिन कभी वार ही होता है कि आपकी फोटोस काफी सॉफ्ट आ जाती है तो वो चीज आप लोग ध्यान रखना बाकी ओवराल ये फोन मुझे काफी से ही लगा अब यार एक और फोन मैं रिकमेंट करी देता हूं लेकिन मैं वैसे करूंगा नहीं एक अभी सामसंग ने आज ही लॉंच कर एक गलेक्सी का A70 सई फोन है यार बट बहुत महेंगा है दिखने में A50 से ही लगबग मालनों सामने से कुछ दिखता है इतना कुछ ड पढ़ लेना बागी यही थी आज की वीडियो कॉमेंट और लाइक करके ज़रूर मुझे दस्तों के आप लोग कैसी लगी और अगर आज आप कोई वीडियो पसा है यार तो यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो क्योंकर दोलाग सब्सक्राइबर से काफी करीब है यार करीब है आप लोग का सब्सक्राइब बहुत अदब मसते हैं मिलता आप से एक और स्क्राइब के अंदर तैंक्स वाचिंग